नमस्कार दोस्तों, आज बात होगी साउथ के सुपरस्टार rajinikanth की, क्योंकि rajinikanth आज 70 साल के हो गए हैं। 12 दिसंबर 1950 को बेंगलुरु के एक मराठी परिवार में rajinikanth का जन्म हुआ। जिंदगी काफ़ी उतार चढ़ाव भरी रही। पाँच साल की उम्र थी rajinikanth की जब उनकी माता का निधन हो गया था। पारिवारिक स्थिति इतनी अच्छी नहीं थी, इसीलिए rajinikanth ने पहले कुली का काम किया और फिर थोड़ा सा बड़े हुए तो बस में कंडक्टरी का काम भी किया। बहुत कम लोग इस बात को जानते होंगे। लेकिन फिर वो दौर आया जब साल 1975 में उन्होंने अपने करियर की शुरुआत की। कई बड़े फिल्म डायरेक्टर के साथ rajinikanth ने काम किया। फिर साल आया उन्नीस सौ तिरासी का जब उन्होंने बॉलीवुड में कदम रखा। अंधा कानून rajinikanth की पहली बॉलीवुड फिल्म थी जो लोगों ने काफ़ी पसंद भी की। rajinikanth के बारे में कहा जाता है कि साउथ में लोग उन्हें भगवान भी मानते हैं, क्योंकि गरीबों की बहुत मदद करने के लिए rajinikanth को जाना जाता है। rajinikanth आज भी गरीबों की मदद करने से पीछे नहीं हटते हैं, इसीलिए आज भी सुबह के साढ़े तीन बजे के आसपास उनकी फिल्में साउथ में रिलीज कर दी जाती हैं। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि rajinikanth की फैन फॉलोइंग, उनके प्रशंसक उन्हें कितना चाहते हैं। इसकी ज़बरदस्त एक मिसाल साउथ में देखने को मिलती है, जहां पर rajinikanth को लोग बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। rajinikanth की अगर हम बात करें तो राजनीतिक जीवन में rajinikanth ने कदम रखने की बात कही है, 2021 में चुनाव लड़ने की बात कही है और बहुत जल्दी वो अपनी राजनीतिक पार्टी का अनाउंस भी करेंगे और 2021 का विधानसभा चुनाव भी लड़ेंगे।